नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रितिका शर्मा और आप देख रहे हैं ACN Bharat. आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है छोटे पर्दे के चाइल्ड एक्टर अजिंक्य मिश्रा। अजिंक्य, सबसे पहले ACN Bharat में आपका स्वागत है।
धन्यवाद।
अजिंक्य, सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे कि आपने अपने करियर की स्टार्टिंग कब और कैसे की?
जी, मैंने अपने करियर की स्टार्टिंग जब मैं साढ़े तीन साल का था तब से की। सो, एक छोटे से मॉडलिंग शो से की। तो मेरे नेबर थे परमार सर, तो मैं उन्हें बहुत प्यार करता था। तो वो मेरे बारे में बोलते थे कि मेरे पापा से बोलते थे कि मुझे भी एक्टिंग करनी चाहिए, मुझे बड़े पर्दे पे आना चाहिए। सो, एक बार उन्होंने कुछ तो कैसा मतलब कि बोला कि मुझे जाना चाहिए और एक मॉल में ऑडिशंस चल रहे थे, फ्री ऑडिशंस थे। तो पापा ने ट्राई किया मुझे जाने का, तो मैं गया वहाँ पे। तो वहाँ पे जो भी ऑडिशन मेरा ले रहे थे उन्हें भी मैं बहुत पसंद आया। तो वहाँ से मेरी करियर की स्टार्टिंग हुई और मैंने बहुत अच्छे से रैंप वॉक की, सबको मैं बहुत पसंद आया। उस टाइम मैं बहुत ही छोटा सा गुब्बू सा साढ़े तीन साल का लड़का था।
जी, आप एज अ एक्टर किसे अपना रोल मॉडल मानते हैं अजिंक्य?
एज अ एक्टर मैं ऋतिक रोशन को अपना रोल मॉडल मानता हूँ।
अजिंक्य, आपका एक वीडियो भी वायरल हुआ था जिसमें आप ऋतिक रोशन से मिल रहे थे और आप रो दिए थे, इसे लेकर आपका क्या कुछ कहना है?
जी, वो वीडियो एक्चुअली इसलिए था क्योंकि उस टाइम ना मेरी फीलिंग्स ऐसी थी, मैं इसलिए रोया था क्योंकि ऋतिक रोशन एक तो उनसे मिलना मेरा ड्रीम था और जब ड्रीम पूरा होता है ना तो जो खुशी के आंसू होते हैं ना वो अपने आप ही झलक के दिखते हैं। उनसे मिलते वक्त मैं जब रोया था तो उन्होंने बोला था कि कम सिट एंड उन्होंने बोला था फ़ोटो लो मेरे साथ एक। तो उनकी आवाज़, उनके जब उनके जो शब्द मैंने कान में सुने थे उसे सुन के मुझे और रोना आ रहा था क्योंकि फर्स्ट टाइम मैंने अपने सपने को पूरा होते हुए देखा था। ऋतिक रोशन से मिला था मैं, मेरी फीलिंग थी कि वाह ऋतिक रोशन से मिला हूँ मैं।
जी, अब रणवीर सिंह के साथ भी आपको एक एड में देखा गया है, इसे लेकर आपका कुछ जानकारी बताइए।
यस, रणवीर सिंह के साथ मैंने फ्लेयर पेन इंडिया का ऐड किया था। उसमें जो फ्लेयर इंकी करके एक नया पेन लॉन्च हुआ है तो वो पेन का ऐड किया था और फ्लेयर योलो का भी किया था। तो उसमें मैं एक बोली बच्चा रहता हूँ जो जाता हूँ रणवीर सिंह की दुकान पे, शॉप पे जाता हूँ एक्चुअली, बोलता हूँ कि हेलो बेस्ट हैंड राइटिंग के लिए कौन स्मूथ पेन कौन सा है, तो वो मुझे योलो रिकमेंड करते हैं। योलो पेन है, तो वो पेन के बारे में वो एक ऐड था जिसमें वो और एक बात और बताऊं तो उनका स्वभाव जो है ना वो बहुत ही प्यारा है, एनर्जेटिक है। जब वो सेट पे आते हैं एक अलग ही फीलिंग आती है। उस एड में जो अनुभव था वो सबसे अलग था। बाकी एड्स भी मैंने किए हैं, लेकिन जब उस एड के टाइम पे मैं वहाँ पे उपस्थित था तो वो एक अलग ही फीलिंग आ रही थी।
अजिंक्य, आप अपने अपकमिंग प्रोजेक्ट के बारे में बताइए।
जी, मेरा एक अपकमिंग प्रोजेक्ट है, शॉर्ट फिल्म है मर्सी। उसमें जो मेरा कैरेक्टर है वो एक ऐसा कैरेक्टर है जो कि बहुत ही ज़्यादा, मतलब उस सीन में, मतलब जो व-, मेरी शॉर्ट फिल्म है उसमें आपको बहुत ही अलग-अलग तरीके के जायके मिलेंगे। जैसे टाइप ऑफ, उसमें आपको फ़न मिलेगा, उसमें आपको इमोशन मिलेगा। तो ऐसा क्या रहता है, छोटी सी स्टोरी, अ, मैं आपको बताता हूँ। जो बच्चा रहता है वो उसमें एक डॉग भी रहता है उसके साथ, तो वो डॉग से पहले डरता है। उसका एक म्यूज़िक बॉक्स रहता है जो उसके डैड ने उसे गिफ्ट किया होता है, तो वो रहता है और फिर उससे डरता है, फिर बाद में दोस्ती हो जाती है। लेकिन बीच में जो ट्विस्ट है वो आपको बाद में ही देखने मिलेगा, क्योंकि मैं आपको सिर्फ छोटी सी बात बता सकता हूँ, बाकी का ट्विस्ट नहीं बताऊँगा तो फिर आप लोग कैसे देखेंगे।
जी, इतनी कम उम्र में आपने इतना कुछ हासिल कर लिया है, इसमें आपका क्या कुछ कहना है?
यही कहना है कि दिल को एक बहुत ही अच्छी सुकून वाली फीलिंग आती है। जी देखिए, ये एक्टिंग का सपना मेरे माँ एंड डैड का था, तो वही चाहते थे कि मैं एक्टर बनूं, तो इसलिए उनके दिल को एक श्रेय देने के लिए, यानी कि मेरे मॉम डैड का जो सपना था उसे पूरा करने के लिए मैंने उनका सहयोग दिया।
अजिंक्य, आप एक चाइल्ड एक्टर हैं, ऐसे में आपको अपनी स्टडी और प्रोफेशनल लाइन दोनों को एक साथ दे, समय देना पड़ता है, तो आप इसे कैसे हैंडल करते हैं?
जी, जब मैं शूटिंग कर रहा होता हूँ उसी के साथ साथ मैं पढ़ाई भी कर लेता हूँ। छोटे-छोटे ब्रेक ले लेके मैं पढ़ाई करता हूँ।
जी अजिंक्य, आपने टीवी सीरियल कथा में आरव का किरदार निभाया है, कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका?
जी, उसमें तो बहुत ही अच्छे एक्सपीरियंस रहा और जब भी मैं सेट पे जाता था सभी लोग मेरा बहुत ख्याल रखते थे एंड डायरेक्टर से लेकर कैमरामैन तक हर कोई मेरा बहुत सहयोग करता था।
जी अजिंक्य, आप इंदौर से बिलोंग करते हैं, टीवी सीरियल और बॉलीवुड में इंदौर ने काफ़ी एक्टर दिए हैं, इनमें से आपका नाम भी शामिल है, इनमें क्या कहेंगे इसे लेकर आप?
इसे लेकर बहुत प्राउड होता है कि इंदौर जैसे शहर से मैं हूँ, जहाँ से मेरी ही तरह बहुत सारे चाइल्ड एक्टर्स आए हैं।
फैमिली में सबसे ज्यादा सपोर्ट और प्यार आपको किससे मिलता है?
मॉम एंड डैड से।
सबसे ज्यादा किससे मिलता है?
सबसे ज़्यादा तो डैड ही मेरे पीछे पड़े रहते हैं कि, अ, ऑडिशन बनाओ, ऑडिशन बनाओ, ऐसे ऐसे करते रहते हैं।
मैं पहले जब शुरुआत का जब मैं शुरुआत में था तो मुझे लगता था कि ये सब बहुत मुश्किल होता होगा, लेकिन जब से मुझे डैड ने मेरा कंधे पर हाथ दिया है, मुझे उंगली पकड़कर अपने साथ चलने का मौका दिया है, उसके बाद से सब लगता है कि ये तो बहुत आसान है।
जी अजिंक्य, अभी आप किन प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं और आगे कितने प्रोजेक्ट पेंडिंग है?
जी, फ़िलहाल तो अभी मेरा कथा अनकही शो जो आप लोगों ने देखा ही होगा, वो बहुत ही फेमस हुआ है। एंड एक्चुअली मैं अभी और भी ज़्यादा आप लोगों को एंटरटेन करने की कोशिश कर रहा हूँ।
जी, आपने डेब्यू 2022 में राष्ट्र कवच ओम से किया था, इसे लेकर आपका क्या कुछ एक्सपीरियंस रहा, आप बता सकते हैं?
जी, उस मूवी के दौरान मुझे बहुत ही अच्छा लगा कि एक्चुअली वो मेरी फ़र्स्ट मूवी थी, तो उसमें मुझे एक नया एक्सपीरियंस मिला कि मूवीज़ के मूवीज़ के अंदर काम करना कैसा होता है। मूवीज़ के अंदर आपको अलग ही टाइप की एक्टिंग करनी होती है, सीरियल्स में आपकी अलग एक्टिंग होती है, वेब सीरीज़ में आपकी अलग एक्टिंग होती है एंड ये आपके कैरेक्टर के ऊपर भी निर्भर निर्भर रहता है।
जी, आपने टीवी सीरियल से भी डेब्यू किया था 2019 में, दिल तो हैप्पी है, जिसे लेकर क्या कुछ बताइए आप?
जी, वो लाइफ का पहला सीरियल था मेरी, तो मेरे करियर की शुरुआत भी उसी सीरियल से हुई थी। तो उस सीरियल में एक्चुअली मुझे पता चला था कि एक्टिंग होती कैसे है। वहाँ पे मुझे पता चला कि कैमरास कैसे होते हैं, मतलब सारी टेक्नोलॉजी जो कि एक्टिंग में यूज़ होती है एक सीरियल को बनाने में, हर एक व्यक्ति के बारे में पता चला, हर एक व्यक्ति के रोल के बारे में पता चला and most of the important मुझे वहाँ पे एक्टिंग का एक अलग ही अनुभव मिला।
जी, आपको 2019 में बेस्ट चाइल्ड एक्टर भी मिला है, इसे लेकर बताइए कुछ अपना एक्सपीरियंस।
जी, 2019 में मुझे ज़ी रिश्ते अवार्ड्स में बेस्ट चाइल्ड एक्टर का अवार्ड मिला था एंड वो अवार्ड मुझे इश्क सुभान अल्लाह सीरियल के लिए मिला था। उसमें मेरा जैद का कैरेक्टर था एंड वहाँ पे मेरे को एक्टर जो थे, मतलब जो मेरे साथ, उनका नाम था अदनान भैया एंड एक्चुअली अदनान खान, वो मेरे साथ कथा अनकही में भी थे। मैं उन्हें प्यार से अदनान भैया बुलाता हूँ एंड वो मेरा बहुत ख्याल रखते थे एंड उन्होंने मुझे बहुत सारी सीख भी दी है। एंड एक्चुअली उसमें बेस्ट एक्टिंग का अवार्ड मुझे इसलिए मिला था क्योंकि वहाँ पे तीन बच्चों की जो बॉन्डिंग दिखाई थी, एक प्यारे से बच्चे का जो कैरेक्टर दिखाया था जैद का, जिसके मॉम एंड डैड इस दुनिया में नहीं थे, वो अपनी लाइफ में कैसे जी रहा था।
अभी आपने रिसेंटली रक्षाबंधन रसाल अपने भाई की ढाल में भी काम किया है, इस इसे लेकर आपका क्या कुछ एक्सपीरियंस रहा?
जी, उस सीरियल में मेरा एक मेरा कैरेक्टर जो था वो एक बड़े भाई के ऊपर था कि कैसे एक बड़ा भाई जिसकी माँ नहीं थी, जो अपनी बहन का कितना ख्याल रखता है, वो अपनी बहन के लिए बहुत ज़्यादा प्रोटेक्टिव है एंड घर का जो बहुत ही जिम्मेदार पर्सन भी है।
जी अजिंक्य, आपने ओटीटी पर भी काम किया है, इसे लेकर आपका क्या कुछ एक्सपीरियंस रहा है, आप बता सकते हैं?
जी, ओटीटी हाँ जी, ओटीटी के जो जितने भी शोज़ रहते हैं वो सब एक अलग ही तरीके की उसमें एक्टिंग की ज़रूरत होती है।
आपने क्या सीखा उससे?
सो, वो जितने भी शोज़ रहते हैं ना उसमें आपको एक मैच्योर एक्टिंग, एक सेटल एक्टिंग की ज़रूरत होती है। अब जैसे ओटीटी में सिर्फ इसका मतलब यही नहीं कि आपको जैसे फ़नी सीरियल्स ना, फ़नी शोज़ ना मिले, तो फ़नी शोज़ में एक अलग ही तरीके की, मतलब कि जैसे आपका कोई कैरेक्टर हुआ बहुत ज़्यादा हंसाता है वो, तो वो कुछ ना कुछ ऐसा सीन क्रिएट करेगा जिससे सामने वाले को हंसी आए। हर छोटी-छोटी बातों पे ऐसे मजाक उड़ाने लगेगा। सेटल एक्टिंग में आपका हो जाएगा कि वो हर एक एरिया में सीरियस रहेगा। सो ये ओटीटी में रहता है।
अब आप अपने फेवरेट एक्टर के बारे में बताइए, कौन है आपका फेवरेट एक्टर?
जी, मेरा फेवरेट कलाकार है ऋतिक रोशन।
जी, आपको खाने में क्या पसंद है?
मुझे खाने में लिट्टी चोखा और मोस्ट ऑफ द टाइम तो मुझे दाल बाटी और दाल ढोकली बहुत पसंद है।
आपकी फेवरेट एक्ट्रेस?
ऐसे तो मेरी फेवरेट एक्ट्रेस कोई नहीं है, पर स्पेशली दीपिका पादुकोण।
जी, तो ये थे हमारे साथ छोटे पर्दे के बड़े उभरते एक्टर अजिंक्य, जिसने काफी कम एज में ही छोटे पर्दे के साथ बड़े पर्दे पर भी अपने करियर की शुरुआत कर दी है। फिलहाल फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए ACN Bharat.